सोलन के बार नमबर 6 में स्थित BSNL की टेलिफोन एक्सचेंज में शिम्रक शेतर के सांसद विरेंदर कश्य अपने खटना स्थलका दोरा किया और अधिकारियों से स्थिती का जाइजा लिया आपको पता दें कि बीती रात BSNL के माइक्रो बेव एक्सचेंज में अचानक आग लग गई थी घटना की सूचना मिलने के बाद फाइर विवाग की टीम पुलिस वर BSNL के अधिकारी मोके पर पहुंचकर तकरीवन डेट घंटे की मुश्यकत के बाद आग पर काबू पाया गया सांसद विरेंदर कश्यप ने घटना स्थलका दोरा किया और आग के कार्णों से हुए नुकसान के बारे में जाना सांसद विरेंदर कश्यप ने बताया कि तकरीबन 35-40 क्रोड रुपे की लागत से बनी एक्सचेंज में अचानक आग लग गई थी उन्होंने कहा कि करीब एक क्रोड के करीब नुकसान हुआ है बिवाग द्वारा युदिस्तर पर एक्सचेंज को ठीक करने का कारे किया जा रहा है और आने वाले समय में ऐसी धुरगटना ना हो इसके लिए भी प्रयास किये जाएंगे बहीं वी एसनल के अधिकारी रविंदर कुमा ने बताया कि आज तक इस से पहले इस तरह की कोई घटना नहीं हुई है और उन्होंने अश्वासन दिलवाया कि दुविश्य में ऐसी धुरगटना ना हो इसके लिए बिवाग द्वारा उचित कदम उठाए जाएंगे यह सुख़ स्थिती रही कि जो करोड़ों रुपए की प्रोजेक्ट लगवग 35-40 करोड़ का जो प्रोजेक्ट है वो लगवग अब जो नुकसान आंका गया है अभी फिलाल रफली जो है वो एक करोड़ के करीब जो है वो नुकसान आंका गया है मुझे लगा कि सारे क्षितर के चारों तरफ के जो इंजिनियर्स हैं वो रात भर से यहां पर लगे हुए हैं और कोशिश कर रहे हैं कि जल्दी से जल्दी जो है इस कोर नेटवर्क को संचालित किया जा सके जहां तक DGM की बात है उनका ये कहना है कि अभी हम लगवग आठ न की परिशानियां तो आई हैं इसमें एक कोई इस प्रकार का एक्विप्मेंट अगर लगाया जाए जिससे जो है हमारा जो एक बेस है वहीं पर उसका अगर कोई नुकसान होता है तो तुरंत उसके माध्यम से जो है उसारा सिस्टम बच सके वो यहां पर मुझे लगा कि हो ह दो आई है जो है और मुझे लगा कि अहीं एक कोई दोर लगाउ पूर लगाव कोई दो अस ब्सके माध्यम से खिवा अबच लेख वाजन आपको सब्सक्राइब मॉझें यहां आपको इस एक प्रकारशन इस वान रख बच्वाद अप्र गजाए इस एक व्फ़ यहां उन एंस्टार न्यूस के लिए सोलन से अमरप्रीत पुंच की रिपोर्ट